जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूँ bpsc TRE 4.0 exam के लिए। मैं अभी टेस्ट सीरीज करा रहा हूँ और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करा रहा हूँ, जो आपका bpsc TRE 1, TRE 2, TRE 3 और एसटीटी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, उसका मैं डिस्कशन या सोल्यूशन अच्छी तरह से करा रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। आज हम लोग 16 चैप्टर देखने वाले हैं, समय एवं दूरी यानी कि टाइम एंड डिस्टेंस चैप्टर का क्वेश्चन। तो ये देखिए, यहाँ पे पहला क्वेश्चन बोला गया है कि एक तेज ट्रेन 600 किलोमीटर की यात्रा के लिए धीमी ट्रेन से तीन घंटा, तीन घंटे कम समय लेती है। यदि धीमी ट्रेन की गति तेज ट्रेन की गति से 10 किलोमीटर प्रति घंटा कम है तो दोनों ट्रेनों की गति क्रमशः क्या होगी। तो चलिए इसको बनाते हैं, इसको देखते हैं। तो देखिए, तेज ट्रेन की गति हम मान लेते हैं एक्स किलोमीटर प्रति घंटा और धीमी ट्रेन की गति मान लेते हैं कितना, उसमें से यानी एक्स माइनस दस। क्यों एक्स माइनस दस मानेंगे? क्योंकि बोला गया है क्वेश्चन में कि यदि धीमी ट्रेन की गति तेज ट्रेन की गति से 10 किलोमीटर प्रति घंटा कम है, इसीलिए हमने क्या किया है, तेज वाले को एक्स माना तो धीमी वाला क्या हो जाएगा, उससे 10 कम, यानी कि एक्स माइनस दस हो जाएगा किलोमीटर। अब प्रश्न से करते हैं। अब देखिए, तो देखिए उसमें प्रश्न में बोला गया है कि 600 किलोमीटर की तो यात्रा कर रहा है, है ना जी, और धीमी ट्रेन से तीन घंटे कम समय लेता है तेज ट्रेन ना जी। तो इसलिए हमने क्या किया है, 600 अब बटा धीमी ट्रेन का कितना आया है, मतलब कि देखो 600 ये हो गया इसका दूरी और ये इसका चाल हो गया। तो आप पढ़े हैं समय बराबर होता है दूरी बटा चाल, तो समय हमें तीन घंटा पता है, तो समय बराबर दूरी, तो दूरी तो 600 ही तय करना था, तो पहले धीमी और उसमें से क्या कम समय लगेगा किसको, तेज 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 जो चल रहा था, तेज गति से जो ट्रेन चल रहा था, यानी कि ये तेज गति को हमने एक्स माना है ना, तो वही 600 बटा एक्स, तो धीमी माइनस तेज वाला, और इसका अंतर कितना दिया है, समय कितना दिया है, तीन दिया है, तो उसने हमने इसलिए मैंने प्रश्न से ये सजा लिया। अब यहाँ पे एक्स का मान हम ऑप्शन से विकल्प से कर लेते हैं, तो विकल्प देखते हैं, तो विकल्प नंबर सी में दिया गया था 50, तो हम 50 रख के देख लेते हैं। तो इस पे x का जगह 50 रखेंगे तो यहाँ 40 आ जाएगा, और यहाँ x के जगह 50 रखेंगे, और जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे तो ये इसको काटेंगे तो 15 बार में इसको काटेंगे तो 12 बार में घट के आ जाएगा 3, यानी ये इस समीकरण जो आया है इसको पूरा पूरा संतुष्ट कर रहा है 50 रखने पर x का मान, तो यही अतः x का मान आपका 50, और यहाँ पे यानी कि तेज वाले गति, तेज वाले ट्रेन की गति कितना हो जाएगा 50, और धीमी वाले 10 कम हो जाएगा यानी कि 40, यानी 50 40 इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है ना।
तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 50 किलोमीटर प्रति घंटा और 40 किलोमीटर प्रति घंटा। अगला सवाल है, ये देखिए, अगला सवाल बोला गया कि यदि मैं अपने घर से 5 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से स्टेशन के लिए चलता हूं तो मेरी गाड़ी मेरे स्टेशन पहुंचने से 7 मिनट पहले छूट चुकी होती है, किंतु 6 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता हूं तो मैं स्टेशन पर गाड़ी छूटने से 5 मिनट पहले ही पहुंच जाता हूं। तो इस तदा तद अनुसार मेरे घर और मेरे स्टेशन के बीच की दूरी क्या है? तो इसके लिए एकदम प्यारा सा एक फार्मूला है, उस फार्मूले से बना लीजिए। तो देखिए ये रहा एक प्यारा सा फार्मूला दूरी निकालने का। ऐसे सवाल रहेगा तो चालों का गुणनफल बटा चालों का अंतर समय का गुणे समय का अंतरफल। तो सिंपल चालों का गुणनफल कर लीजिए, पाँच और छः चाल था ना, पाँच के हिसाब से एक बार जा रहा था और एक बार छः के हिसाब से जा रहा था, चाल का गुणनफल हो गया। अब बटा चालों का अंतर, यानी कि अंतर करना है तो बड़े में से छोटे को घटाना होगा, यानी छः में से पाँच, ये अंतर हो गया, और गुने समय, गुने समय का अंत, अंतरफल। तो समय कितना था, तो समय दिया था ना एक बार सात और एक बार पाँच, ठीक है ना। तो सात पहले छूट जा रहा था और पाँच क्या हो रहा था, पहले पहुंच जा रहा था। तो इसके लिए अंतरफल यानी इसमें क्या करना होगा, इसको जोड़ना पड़ेगा हमें, क्योंकि इसमें सात उस समय क्या हो रहा था, पहले छूट जा रहा था और इसमें भी पाँच मिनट पहले पहुंच जा रहे थे, यानी इस दोनों को सेम सेम है, तो इसलिए इसको हम जोड़ देंगे, ठीक है। पहले की बात दोनों हुई थी तो जोड़ देंगे और यहाँ पे साठ से इसको भाग कर देंगे, तब जाके ये घंटा में पता चल जाएगा। चूंकि वो क्या थी में दिया था, मिनट में दिया था, तो मिनट को हमें घंटा में बदलने के लिए साठ से भाग कर दिए, ओके। अब जैसे ही इसको सॉल्व करेंगे तो ये छः पचे तीस हो गया, ये तो एक आ जाएगा, छोड़िए एक को, सात पाँच बारह बटा साठ। अब जैसे इसको सॉल्व कर रहे हैं तो देखिए तीस दूना साठ, फिर दूसरे इसको काट लिए छः बार में, यानी कि छः किलोमीटर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर छः किलोमीटर ऑप्शन नंबर सी हो गया। आगे देखते हैं अगला सवाल, ये देखिए, ये सवाल देखिए कह रहा है कि स्थान ए और स्थान बी एक राजमार्ग पर 100 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। एक ही समय में एक कार ए से और दूसरी कार बी से चलना शुरू करती है। यदि कारें एक ही दिशा में अलग-अलग गति से चलती है तो पाँच घंटे में मिल जाती है, और वे एक दूसरे ओर एक दूसरे की ओर चलती है तो वे एक घंटे में मिलती है। तो दोनों कारों की गतियां क्या है? तो ये तो एकदम बिल्कुल आसान सवाल है, इसको हम आसानी से देखिए कैसे बनाते हैं। तो आप इसको आसानी से कैसे बनाएंगे, तो ये दोनों का एक पहली कार का चाल ए, ए वाला का जो कार है उसका चाल एक्स मानेंगे और दूसरी कार जो आ, का, कार है बी उसका चाल वाई मान लेंगे। तो और पहले बोला है कि दोनों क्या कर रहा है, ए और बी जो है ये दूसरी ये, ये दोनों जो कह रहा है कि एक ही दिशा में चलना शुरू करता है, तो एक ही दिशा में चलेगा तो इसका अंतर करना पड़ेगा।
और इसका टोटल यहाँ पे दूरी पता है कितना जाना है सौ, और इसका कितना टाइम लग रहा है पाँच, तो इसको काटेंगे तो बीस आएगा, यानी एगो एक्स माइनस वाई बराबर कितना आ जाएगा बीस, एक समीकरण आ जाएगा ये एक्स माइनस वाई बराबर बीस, ठीक है। तो ऐसे हम देख रहे हैं, तो इसमें कौन कौन सा लेने पर आ रहा है, ये संतुष्ट कौन कर रहा है, ये पहला ही ऑप्शन लेने पर ये संतुष्ट हो जाएगा। साठ में से चालीस घटाएंगे तो बीस आएगा, यानी पहला ही समीकरण से संतुष्ट हो रहा है। एक और समीकरण बनेगा उसको भी देख लेते हैं, और एक दूसरे की ओर चल रहा है तो उसका दोनों क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और कितना सौ जाना था, ठीक है, और समय एक घंटा लग रहा था, एक से भाग देंगे तो कितना आएगा, ये सौ ही आएगा, यानी एक्स प्लस वाई बराबर एगो समीकरण आता सौ, और दोनों समीकरण को सोल्व करते हैं, ये बढ़िया एक ऑप्शन से कर लें, तो ये साठ प्लस चालीस करेंगे तो ये दोनों जोड़ने पर सौ आ जा रहा है, यानी कि बिल्कुल हमारा ऑप्शन नंबर ए इसको सॉल्व करने पर आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। तो ये देखिए नेक्स्ट सवाल है चार नंबर का, दिल्ली और आगरा के बीच की दूरी 200 किलोमीटर है। मान लीजिए कि दिल्ली से आगरा एक कार द्वारा जा रहे हैं, तो बोल रहा है कि यदि आप 120 किलोमीटर के लिए औसत गति नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा और बाकी दूरी के लिए औसत गति 40 किलोमीटर प्रति घंटा बनाए रखते हैं तो आपको आगरा पहुंचने में औसत समय कितना लगेगा, ये पूछा गया है। तो चलिए इसको बनाते हैं। तो देखिए औसत चाल बराबर यहाँ सूत्र होता है कुल दूरी बटा कुल चाल। तो कुल दूरी हमें कितना जाना था, दिल्ली और आगरा के बीच की दूरी कितना था 200 किलोमीटर, तो 200 ऊपर लिख दिए। और इसका चाल तो देखिए पहले जा रहा था कितना, तो 120 किलोमीटर के लिए जा रहा था, और 90 के हिसाब से 90 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से, तो 120 90 किलो के किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से, तो ये 120 बटा नब्बे हो गया। और फिर जा रहा था शेष जो बच जा रहा था, यानी 200 में से 120 हट जाएगा तो 80 बचेगा, तो शेष जो जा रहा था 40 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से जा रहा था, तो चालीस बटा अस्सी बटा चालीस कर दिया। अब इसी को सॉल्व कर देना है, आंसर आ जाएगा। तो जब इसको काट कूट करिएगा तो आ जाएगा चार बटा तीन, और इसको काटिएगा तो दो बार में कट जाएगा तो, और ऊपर दो सौ है तो दो सौ, आगे ये दो सौ है तो दो सौ, इसको जब सॉल्व करिएगा तो आएगा तीन दूना छः और चार, यानी कि छः, चार प्लस छः बटा तीन, और ये तीन को हम ऊपर भेज देंगे और छः चार दस हो जाएगा, कट जाएगा, तो बीस तीन साठ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। और हमें औसत समय निकालना था, तो औसत समय बराबर कुल दूरी बटा यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका जो हमें कुल, कुल यहाँ पे जो दूरी था और उतना और बटा हमें औसत चाल जो आया ये हम भाग दे देंगे तो हमें कुल औसत समय निकल जाएगा। तो ये हम जब काट कूट करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, तो इसको पूर्णांक तोड़ेंगे तो तीन पूर्णांक तीन बार में कटेगा, तीन पूर्णांक बीस बटा साठ आ जाएगा, ठीक है। और इसको घंटा को जैसे मिनट में करिएगा, इसको साठ से काटिएगा तो ये तीन घंटा बीस मिनट इसका आंसर हो जाएगा।
तो इसका आंसर कितना हो जाएगा देखिए, देखते हैं, इसका आंसर आपका हो जाएगा कितना, तो तीन घंटा बीस मिनट, यानी option number, option number A ही इसका आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं पाँच नंबर का, एक जलाशय की धारिता 108 घन मीटर है, इनमें 60 लीटर प्रति मिनट की दर से पानी उड़ेला जाता है, मतलब उझिल दिया जाता है, तो जलाशय को भरने में कितने घंटे लगेंगे ये पूछा गया है। तो चलिए इसको देखते हैं, सॉल्व करते हैं क्या। तो देखिए हमें क्या निकालना है, समय निकालना है, कितना समय में भर जाएगा। तो धारिता कितना है 108, ठीक है 108, और इसमें लीटर की बात की गई है, ठीक है, तो लीटर को हम मीटर में बदलने के लिए 1000 से गुना मार देंगे, और यहाँ पे 60 लीटर दिया था ना हो, तो 60, ठीक है 60 और फिर गुना कर देंगे 60, ठीक है। तो मेरे को कथी में बदलना है, घंटा में बदलना है, ठीक है, तो इसलिए हमने क्या कर दिया, लीटर मिनट था ना, तब मिनट को हम क्या कर रही है, घंटा में बदलने के लिए 60 से एक बार भाग गुना कर दिया, और इसको मीटर में बदलने के लिए लीटर को कितना से 1000 से गुना कर दिया ऊपर, चूँकि एक, एक मीटर क्यूब बराबर एक घन, एक मीटर क्यूब बराबर कितना होता है, 1000 लीटर होता है, इसलिए हमने कर दिया। अब इसी को सॉल्व कर देंगे, आंसर आ जाएगा जीरो से जीरो गया, और छः एक छत्तीस, छत्तीस में एक सौ आठ करिएगा तो तीन बार में कट जाएगा, और तीन यहाँ दस बच रहा है तो तीन दस यहाँ कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, तो यही इसका आंसर हो जाएगा तीस। तो देखिए कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो गया। आगे बात करते हैं ये वाला, कह रहा है कि एक गाड़ी किसी दूरी को एक नियत चाल से तय करती है, यदि उसकी चाल छः किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती तो यात्रा में चार घंटे कम समय लगते, ठीक है। फिर बोल रहा है यदि उसकी चाल छः छः किलोमीटर प्रति घंटा कम होती तो यात्रा में छः घंटे अधिक लगते, तो दूरी निकालना है। तो चलिए निकालते हैं इसको। तो देखिए हमने क्या किया यहाँ पे कि गाड़ी का नियत चाल हमने एस मान लिया, ठीक है, एस है, पाँच नट समझिएगा एस है, और डेल्टा टी वन कितना चार घंटा बोला है, और दूसरा जो टाइम था डेल्टा टी टू मान लेते हैं छः घंटे। अब हमें यहाँ से एक फार्मूला होता है दूरी निकालने का, एस इंटू एस वन बटा डेल्टा एस वन आगुने डेल्टा टी टी वन। इसी तरह से एस इंटू एस टू बटा डेल्टा एस टू और गुने डेल्टा टी टू। अब मान भर देंगे जो जो दिया था। अब हमें देखिए तो एस को ऐसा ही, ये तो हमें नहीं पता था, है ना, इसका नियत चाल ऐसे ही छोड़ दिए। और ये नियत चाल कह रहा था कि नियत चाल में छः घंटा जब ज़्यादा लग रहा था, क्वेश्चन में बोला गया था ना कि इसको कितना लग रहा था, तो इसका बोला गया है कि जब यदि उसकी चाल जो है छः किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती है, नियत चाल से चलती है तो, तो ये बात बोला गया। फिर उसके बाद बोला गया तो इसका डेल्टा एस वन कितना हो जाएगा छः, और इसका डेल्टा टी वन कितना चार था, चार घंटे के हिसाब बता रहा था ना क्वेश्चन में, देख लीजिए, तो वही हमने चार से गुना कर दिया, कम समय लग रहा था चार घंटे। और फिर इसी तरह से इधर वाला में बता रहा था डेल्टा एस एस ऐसा ही हो गया और यहाँ पे डेल्टा एस टू का मान एस टू का मान कितना हो जाएगा, उसको छः घंटा क्या लग रहा था, कम लग रहा था, है ना, छः घंटा कम यात्रा करने में छः घंटा ज़्यादा लग रहा था, तो वही छः घंटा कम हो गया और बटा छः और delta S two T two का मान छः हो जाएगा। अब इसी को हम सॉल्व करेंगे तो देखिए छः से छः काट दिए, ठीक है, इसको आधा किया तीन, इसको आधा किया दो, और एस से एस काट दिया है, एस आई टू गुने यहाँ पे दो आ गया और एस प्लस छः और फिर एस माइनस छः और यहाँ पे तीन आ गया। अब इसी को सॉल्व करना है आगे, तो इसको गुना करिएगा तो इतना आ जाएगा, इसको गुना कर लीजिए तो ये आ गया। अब इसके बाद में ये बारह आई माइनस ओ आर से अठारह आ गया तो प्लस आठ बारह अठारह तीस हो जाएगा और यहाँ पे थ्री एस में से, से है दो एस जाके घट जाएगा तेईस आ गया, यानी एस का मान नियत चाल हमें तीस पता चल गया। तो हमें दूरी निकालना था तो हम किसी एक में, जैसे मान लीजिए इसी में भर लेंगे चाहे इसमें भर लेंगे, तो हम क्या करते हैं इसी में भर लेते हैं तो दूरी हमें पता चल जाएगा। तो देखिए हम उसी में भर दे रहे हैं तो एस का मान तीस आया है, इसका मान तीस प्लस छः, एस का मान छः, तो ये तो डेल्टा एस वन था ही छः और delta T two T one था ही चार। अब इसी को सॉल्व कर लेंगे तो छः पचे तीस हो गया, ये छत्तीस हो गया, ये चार हो गया, सबको गुना करने पर सात सौ बीस किलोमीटर इसका दूरी आंसर आएगा। तो इसका आंसर हो गया सात सौ बीस किलोमीटर, ऑप्शन नंबर सी। आगे बात कर लेते हैं, ये देखिए कह रहा है कि एक, एक राजमार्ग पर ए, स्थान ए और स्थान बी एक दूसरे से आपका कितना 240 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। एक ही समय में कार ए से और कार दूस, दूसरी बी से चलना शुरू करती है। यदि कारें एक ही दिशा में अलग अलग चालों से चलती है तो आठ घंटे टाइम लग रहा है, ठीक है। और फिर बोला यदि अपनी पूर्ववर्ती चाल से कम एक दूसरे से की ओर चलते हैं तो उसको दो घंटा लग रहा है। तो दोनों कारों की चाल निकालना है। तो सिंपल देखो कैसे बनेगा। तो सिंपल क्या करना है, कार ए की चाल एक्स मान लीजिए और कार बी की चाल वाई मान लीजिए। और यहाँ पे देखिए दोनों क्या बोला गया था, दोनों बोला था कि जब ए और बी से चलना शुरू करते हैं, मतलब एक कार ए एक ही समय में एक एक कार जो ए था ए से और दूसरा कार बी से चलना शुरू कर रहे थे, ठीक है, और चलते थे और क्या बोल रहे थे कि यदि कारें एक एक ही दिशा में अलग अलग चालों से चलते थे तो आठ घंटा टाइम लग रहा था दूरी को। तो बस ये एक ही समय में एक ही दिशा में चल रहे हैं लोग, ठीक है। तो इसको क्या करना है, इसका दूरी यहाँ पे चाल जो होगा माइनस में हो जाएगा, यानी अंतर हो जाएगा, और इसका टोटल दूरी बटा दूरी बटा कितना समय कितना दिया था, आठ घंटा लग रहा था ना, काट के तो कितना आ गया तीस आ गया, यानी एक्स माइनस वाई बराबर तीस आ गया एगो। और एक बार बोल रहा था फिर कि यदि वे अपनी पूर्ववर्ती चाल से एक दूसरे की ओर चलते थे तो उसको दो घंटा लग रहा था, यानी कि दोनों का प्लस हो जाएगा, पूर्ववर्ती एक ही एक दूसरे की ओर चल रहे थे तो इसका प्लस हो जाएगा चाल। तो 240 बटा दो घंटा टाइम लग रहा था तो काट के 120 आ गया, यानी x प्लस वाई बराबर 120 और x माइनस वाई बराबर तीस। ये दोनों को सॉल्व कर लीजिए, चाहे ऑप्शन से कर लीजिए। देखिए मैंने सॉल्व कर दिया है, दोनों को सॉल्व किया है तो x का मान आ गया कितना, ये एक्स जोड़ दिया तो खाली कट गया, ये टू एक्स और यहाँ इसको जोड़े तो एक सौ पचास और इसको हम काट दिए, ठीक है, दो से इसको तो पचहत्तर आ गया एक्स का मान, और यही समीकरण एक में रख दिए पचहत्तर, तो उधर जाके घट गया तो माइनस पैंतालीस, इधर माइनस माइनस प्लस यानी पैंतालीस आ गया। तो बस यानी हमें पचहत्तर और पैंतालीस आ रहा है, देखते हैं ऑप्शन में। तो देखिए ऑप्शन में पचहत्तर और पैंतालीस कहीं नहीं दिया है, तो इसलिए इसका आंसर होगा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों ये चैप्टर कंप्लीट हुआ, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।